दोस्तो आवला का सेवन सेहत को काफी लाब पहुँचाता है क्योंकि आवला ओसदिये गुणों से भरपूर होता है आवला का सेवन वैसे तो कई तरीकों से किया जा सकता है लेकिन क्या आवला का पानी में भिगो कर सेवन किया है जी हाँ रात बर पानी में भीगे आवला का सुबह खाली पेट सेवन सेहत के लिए बेहद गुणकारी होता है भीगे वे आवला का सेवन करने से इम्मुनिटी को बुष्ट करने में मदद मिलती है साथ ही इसके सेवन से तवचा को भी लाब पहुंसता है क्योंकि आवला में विटामिन C, पोटेसम, केलसियम, आयरन और एंटी ओक्सिडेंट जैसे पोसक तत्तू परचूर मात्रा में पाए जाते हैं जो सरीर को सुवस्त रखने में मदद करते हैं आये जानते हैं आवला को पानी में भिगो कर खाने के फायदों के बारे में परती रख्सा परणाली बनाए मजबूत करते हैं जिससे आपका वाइरस और बैक्टीरिया से बचाओ होता है वजन को करे कम अगर आप अपने बढ़ते वजन से परेशान है और वजन कम करना चाहते हैं तो आपको भीगे हुए आवला का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से मेटाबोलिजम तेज होता है जिससे कैलोरी तेजी से बर्ण होती है और वजन कम करने में फाइदा मिलता है ताउचा को रखे स्वस्त अगर आप आवला भीगो कर सेवन करते हैं तो यह ताउचा को लाब पहुचाता है क्योंकि आवला में मुझूद एंटी ओक्सिडेंट और विटामी सी ताउचा का स्वस्ते के लिए लाब दायक होते हैं यह ताउचा के दाग धबो और जुर्यों को दूर करने में और ताउचा को चमकदार बनाने में मदद करते हैं सरीर को करे डिटोक्स अगर आप भीगे वे आवला का सेवन करते हैं तो इससे सरीर में जमे विसाक्त पधार्त बाहर निकलते हैं और सरीर डिटोक्स होता है जिससे आप कई बिमारियों से सुरक्षित रह सकते हैं हार्ट को रखे हल्दी अगर आप रात बर पानी में भीगे वे आवला का खाली पेट सेवन करते हैं तो यह हार्ट हेल्थ के लिए फायदिमंद होता हैं क्योंकि इसमें मुझूद एंटी ओक्सिडेंट गुन कोलेस्ट्रोल को कम करने में मदद करते हैं जिससे हार्ट से ज तो यह पाचन स्वाफस्ते के लिए फायदिमंद होता हैं क्योंकि इसमें मुझूद फाइबर पाचन किरिया में सुधार करता हैं और पाचन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में मदद करता हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे ल अश्क्राइब करना भूलें